तो चलिए आज हम बनाते हैं pizza sauce. तो मेरे घर मार्केट से बहुत सारे टमाटर आ गए थे तो मैंने सोचा कि इन टमाटरों से ही कोई recipe रेडी की जाए। तो मैंने शुरू किया pizza sauce बनाना। तो इसके लिए मैंने लाल लाल टमाटर हाफ़ के जी लिया। फिर उसे हम अच्छी तरीके से धोकर कॉटन कपड़े से पोंछ लेंगे और फिर सारे टमाटर पर क्रॉस में कट लगा देंगे, जिससे बॉयल होने के बाद इनके छिलके आसानी से हम उतार सकेंगे। और अब हम इनमें कट लगाने के बाद इन्हें सॉस पैन में बॉयल होने के लिए गैस पर रख देंगे। मेरे से टमाटर थोड़े ज़्यादा बॉयल हो गए थे, लेकिन आप इनको थोड़ा कम ही बॉयल करिएगा। जब टमाटर ठंडे हो जाए तब सारे टमाटरों के छिलके हम उतार लेंगे। फिर इनको हम एक मिक्सी जार में डालकर थोड़ा मोटा ही ग्राइंड करेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। अब एक साइड पैन गरम करेंगे और उसमें ऑयल डालकर गरम होने देंगे। फिर इसमें one teaspoon mix herbs, one teaspoon chilli flakes और बारीक कटे हुए छः से सात लहसुन की कलियाँ डालकर सौटे कर लेंगे। और इसके बाद इसमें हम टोमेटो पेस्ट जो हमने ग्राइंड कर कर रखा है उसको ऐड कर देंगे। और फिर इसमें वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून नमक, वन टीस्पून ऑर्गेनो और वन टीस्पून चिली फ्लेक्स और वन टीस्पून शुगर डालकर अच्छे से लो फ्लेम पर भून लेंगे। जब इसमें से ऑयल रिड्यूस होने लगे तभी हम इसमें two teaspoon white vinegar add कर देंगे, जिससे यह वन मंथ तक ख़राब नहीं होगा और आसानी से हम इसको फ्रिज में रखकर यूज कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी कंसिस्टेंसी कम या ज़्यादा रख सकते हो और इसे हम अच्छी तरीके से ठंडा होने देंगे और फिर इसमें हम tomato sauce ऐड कर देंगे। मैंने इसे ठंडा होने पर ही ऐड किया था, आप चाहो तो उसमें मसालों के साथ भी इसको ऐड कर सकते हो। tomato sauce को ऐड करने से इसका टेस्ट जो होता है ना वो बैलेंस्ड हो जाता है, ना ही ज़्यादा तीखा और ना ही ज़्यादा स्पाइसी लगता है, खाने में बहुत ही यमी लगता है। और आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी और कलर भी कितना सही लग रहा है। देखने में जितनी यमी लग रहा है उतना ही खाने में भी यमी है। फिर इसे हम किसी ग्लास जार में रखकर महीनों तक स्टोर करके यूज कर सकते हैं। और इसे आप ट्राई ज़रूर करिएगा, यकीन मानिए बहुत यमी बनेगी। और इस तरह की नई recipe के साथ मिलते हैं नेक्स्ट कुकिंग ब्लॉग में।